कई बार लोग जाने अनजाने में ऑनलाइन अपनी या दूसरों की पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर कर देते हैं बिना ज़्यादा कुछ सोचे, जैसे कि email address, contact details, home address, financial information etcetera. अब क्योंकि इसमें रिस्क इन्वॉल्व है, YouTube इस तरह के Content को हटा सकता है अपने क्रिएटर्स की सिक्योरिटी के लिए, स्पेशली अगर वो माइनर्स हों, क्योंकि YouTube की पॉलिसीज़ हैं किसी की भी non public personal identification information का मिसयूज़ होने से बचाना। इसलिए आपको ध्यान रखना है, आप अपने Content में कभी भी दूसरों की ऐसी कोई भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर ना करें। इसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, कुछ पॉइंट्स को कंसिडर करना होगा और यही हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो पहली चीज़ तो किस तरह की पर्सनल आइडेंटिफिकेशन इंफॉर्मेशन YouTube पर शेयर करना अलाउड नहीं है। तो कभी भी किसी के कॉन्टैक्ट डिटेल्स, बैंक डिटेल्स या फिर एड्रेस शेयर ना करें जिससे कि किसी को पर्सनली आइडेंटिफाई किया जा सके। कुछ स्पेसिफिक एग्जाम्पल से समझे तो कई बार एजुकेशनल पर्पस के लिए आप वीडियोस में बताते हैं कि किस तरीके से फॉर्म्स को फिल किया जाता है, तो वीडियो में इंस्ट्रक्शंस देते वक्त इस बात का ध्यान रखें किसी भी इंडिविजुअल का पूरा नाम, कॉन्टैक्ट डिटेल्स और ईमेल एड्रेस आप ब्लर कर दें, हाइड कर दें या कंसील कर दें, जिससे कि किसी को भी पर्सनली आइडेंटिफाई ना किया जा सके। ये वीडियोस बेशक एजुकेशनल पर्पस के लिए होते हैं, लेकिन अगर इनसे किसी को पर्सनली आइडेंटिफाई किया जा सकता है तो ऐसा करने से आपको बचना चाहिए। दूसरा एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं, कभी भी कोई भी फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन शेयर ना करें, जैसे कि bank account number, Paytm number, wire transfer number, credit card numbers या कोई भी इंफॉर्मेशन जो कि व्यूअर्स को अकाउंट एक्सेस करने में हेल्प करे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, कभी भी गवर्नमेंट आइडेंटिफिकेशन जैसे कि Aadhaar card, voter ID, passport, birth certificate, drivers licence share ना करें और अगर नेसेसरी है तो सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को ब्लर कर दें, हाइड कर दें, जिससे कि कोई इनका मिसयूज़ ना कर सके। इसके अलावा मेडिकल रिकॉर्ड्स जैसे कि बायोमेट्रिक्स, डायग्नोस्टिक इंफॉर्मेशन एट्सेट्रा, किसी भी वेबसाइट के login details, user name, password, ये सारी चीज़ें भी आपको कभी भी शेयर नहीं करना है। तो ये तो बात हुई उन सभी चीज़ों की जो कि YouTube पर शेयर करना अलाउड नहीं है। अब बात कर लेते हैं वो कौन सी पर्सनल आइडेंटिफिकेशन इन्फॉर्मेशन है जिसे आप YouTube पर शेयर कर सकते हैं बिना कम्युनिटी गाइडलाइंस को वॉयलेट किए। इन्हें हम कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। इसमें सबसे पहला एग्जाम्पल आता है इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू बिजनेसेस, जो कि ईजिली ऑनलाइन या फिर गूगल पर अवेलेबल हैं। वो इन्फॉर्मेशन जिसका एक्सेस लोगों के पास ऑलरेडी है उसे शेयर करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है।
दूसरी चीज़, अगर आप कोई ऑनलाइन सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं उस केस में आप अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स शेयर कर सकते हैं। आपको दूसरों की कॉन्टैक्ट डिटेल्स यहाँ शेयर नहीं करना है, आप अपनी शेयर कर सकते हैं। बस इतना ध्यान रखें जो भी डिटेल्स आप शेयर करें वो किसी बैंक से या फिर किसी अकाउंट से लिंक्ड ना हो। इसी तरीके से डोनेशंस के लिए आप कुछ नेसेसरी इन्फॉर्मेशन या कॉन्टैक्ट डिटेल्स शेयर कर सकते हैं only to complete the process, लेकिन आपको कभी भी दूसरों की कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करना है। इसी तरह से जो बैंक अकाउंट डिटेल्स हैं या क्रेडिट कार्ड नंबर वगैरह है, ये सब आपको शेयर नहीं करना है। इन सभी मेजर्स के अलावा भी आप कुछ और चीज़ें कंसिडर कर सकते हैं, जैसे कि जब भी आप कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करें उसको ब्लर कर दें या फिर फेक इन्फॉर्मेशन आप यूज़ कर सकते हैं। जहाँ कहीं भी आपको नाम ऐड करना है शो करने के लिए तो आप जनरल नेम्स वहाँ पर यूज़ करें। जहाँ कहीं भी फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस या कोई भी डिटेल शेयर करना है तो या तो आप उसको ब्लर कर दें, हाइड कर दें या फिर आप फेक डिटेल्स यहाँ पर यूज़ करें। वीडियो में या फिर वीडियो के मेटा डेटा में जैसे कि डिस्क्रिप्शन वगैरह में आप क्लियर डिस्क्लेमर डाल सकते हैं जो कि इंडिकेट करे कि जो भी इन्फॉर्मेशन आपने यहाँ पर यूज़ की है वो फेक है। तो जब भी आप कंटेंट क्रिएट करें इन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखकर करें जिससे कि आप अपनी और दूसरों की हेल्प कर सकें। Be a responsible creator.